देखिए Partial Fraction, Partial Fraction की मदद से हम nth derivative निकालेंगे, Partial Fraction की वजह की मदद से। ये अगर आपने पढ़ा हो इंटीग्रेशन इन मैथमेटिक्स, इंटीग्रेशन में एक जगह Partial Fraction का कंसेप्ट है, उससे इंटीग्रेट करेंगे। एम एल, एम एल अग्रवाल से पढ़ा है, एम एल अग्रवाल वो तो दोनों कॉन्सेप्ट तो दोनों में है, ठीक है। अब जरा एक फार्मूला पहले लिख लेते हैं, फिर क्वेश्चन को बताते हैं। Nth derivative of a x plus b to power n क्या बताया गया था? ए एक्स प्लस बी की power minus one. Nth derivative of d n of a x plus b की पावर माइनस वन, फार्मूला लिखिए, फिर हम लिखिए, आप लिखिए अपने आप। भाई एक तो होता है फार्मूला आपको नहीं याद है, ठीक है, अब आप सोच रहे हैं क्या लिखे क्या लिखे, अकड़ बकड़ बम्बे बोल अस्सी नब्बे। फट से आपने कहा भाई एक बार डिफ्रेंशिएट किया तो आया minus one a x plus b power minus two into a, दो बार किया तो minus one minus two a x plus b power minus three into a, कर दो बार ए आएगा ना, ए स्क्वायर आ गया। अब यहीं रुक गए, हमने कहा देखो पहले तो इस पे देखो, एक बार किया तो माइनस वन आया, दो बार किया तो माइनस टू आएगा, एन बार करेंगे तो यानी कि minus one minus two up to minus n आएगा, ठीक है। एक बार किया तो पावर माइनस टू आई, अब इसको जोड़िए पहले कैसे हुआ, मतलब माइनस वन तो थी ही, माइनस वन एक और हो गया, दो बार किया तो, तो यानी कि माइनस टू माइनस वन हो गया। तो आपने क्या था, जितनी बार आप डिफ्रेंशिएट कर रहे थे उनमें से ही माइनस वन कर रहे हैं, तो आप एन बार कर रहे हैं तो माइनस एन माइनस वन हो जाएगा, ठीक है, फिर ए की पावर एन आ जाएगा। अब आपने देखा, देखिए माइनस माइनस सब में आ रहा है, कितनी बार कॉमन है, एन बार, तो हमने कहा minus one to power n बाहर हो गया, one into three into four up to n क्या हो गया, फैक्टोरियल एन। और ये क्या लिख रहा हूँ मैं, ये ए एक्स प्लस बी की पावर है ना, ए एक्स प्लस बी की power minus n minus one. फिर आपने कहा ए एक्स प्लस बी की power minus n minus one into a to power n, ये निगेटिव है तो इसको काट दो, अपान में लिख दो, तो आएगा ए एक्स प्लस बी की पावर एन प्लस वन। क्या फॉर्मूला बना, into factorial n into a to power n upon a x plus b to power. समझ में आई बात नहीं आई है? मतलब आप कोई फॉर्मूला फटाक से निकालने का तरीका होता है कि आप दो मिनट का समय लगेगा, जितनी देर में सोचोगे उतनी देर में उसका आंसर आपका आ जाएगा, ठीक है। अब मान लिया आपको ये फॉर्मूला याद है, ठीक है, क्योंकि ये स्टैंडर्ड रिजल्ट्स हैं इसलिए इनका डायरेक्ट इस्तेमाल करेंगे। अब इन्होंने आपसे पूछा कि फाइंड, एक एग्जांपल दिया कि find nth derivative of one upon four x plus five, one upon four x plus five, यानी कि आपको निकालना है nth derivative of four x plus five का इनवर्स, ठीक है। फर्स्ट से आपने देखा भाई ये फार्मूला हमारे पास है, ये भी लीनियर, ये भी लीनियर, पकड़ में आ गया। ए की जगह क्या आ रहा है फोर, बी की जगह क्या आ रहा है फाइव, रख दीजिए उठा करके, तो क्या आएगा minus one to power n into a बोले तो into factorial n into a बोले तो four, four to power n upon four x plus five to power n plus one. समझ में बात नहीं आई, हो गया। अब ये कैलकुलेट तो हो नहीं सकता, ऐसे लिखा रहेगा, नोट करिए इसको। अब जैसे आपने one upon four x plus five देखा, अब मान लिया ऐसा कुछ आ जाए, मान लिया वन अपान ये आ जाए ए एक्स प्लस बी और ये आ जाए सी एक्स प्लस डी। अब क्या करें हम, और आ जाए मतलब ई एक्स प्लस एफ भी आ जाए, लो गड़बड़ हो गया। तो अब अगर हम मल्टीप्लाई करेंगे तो आप कल्पना करिए कितना खतरनाक मल्टीप्लाई होगा, वो भी डिनोमिनेटर में, और जब ये न्यूमरेटर में जाएगा तो ये बिल्कुल बन जाएगा राक्षस बड़ा सा, ठीक है, तो और दिक्कत हो जाएगी, सुरसा राक्षसी बन जाएगा। तब क्या करें, उसके लिए Partial Fraction करते हैं। देखो Partial Fraction का तरीका क्या होता है, हम तरीका केवल बताएंगे, सोल्यूशन तो अपने आप निकालोगे। देखिए ये दोनों जो फैक्टर्स हैं ना वो कैसे हैं, लीनियर, पहली चीज, और ये रिपीटेड नहीं है। रिपीटेड मतलब यहाँ पर कहीं पावर अगर से टू लिखी होती तो हम कहते हैं ये लीनियर है और रिपीट हो रहा है, ये रिपीटेड नहीं है। तीन फैक्टर हैं, तो तरीका ये होता है इस फैक्टर के लिए a upon a x plus b कर दो, plus b upon c x plus d कर दो, plus c upon e x plus f कर दो, कर दिया। अब आप ए बी सी की वैल्यू निकाल लो। निकालने का तरीका क्या है भाई, एक तो एलसीएम लो, सब मल्टी मल्टीप्लाई करो, ठीक, ले लिया आप, ठीक, फिर कोफिशिएंट इक्वेट करो। अब कोफिशिएंट इक्वेट करने के से मतलब एक जो बेहतर तरीका एक और है केवल इसके लिए कि आप एक बार इस फैक्टर को जीरो कर दो, वहां से एक्स की वैल्यू निकालो और अपने आप ए की वैल्यू निकल आएगी। जब रखोगे वैल्यू ना तो बी सी अपने आप कट जाएंगे। आपने इसको जीरो किया है ना, हाँ,
तो एलसीएम अगर करेंगे तो वो बहुत बड़ा फैक्टर नहीं बन जाएगा।
हम मल्टीप्लाई करेंगे नहीं, हम एलसीएम लेंगे तो ये यहाँ मल्टीप्लाई में आ जाएंगे दोनों, ये दोनों यहाँ पे आ जाएंगे। तो जब इसको जीरो करोगे ना तो ये इसके साथ भी आएगा, ये इसके साथ भी आएगा, तो दोनों जीरो हो जाएंगे अपने आप। अब भाई बड़ा तो हो जाएगा भाई, भाई आप भी तो बड़े हो गए हैं, तो भाई <laughs> ये अगर हम कहेंगे अरे बड़ा हो जाएगा तो वो बड़ा चलेगा भाई, वो तो मजबूरी है। अच्छा, इसमें एक खास जो कंडीशन है कि डिनोमिनेट जो न्यूमरेटर है ना उसकी डिग्री छोटी होनी चाहिए, पहली कंडीशन है। अगर नीचे तीन डिग्री का है तो ऊपर तीन डिग्री से छोटा होना चाहिए। अब जैसे हम एक क्वेश्चन लेते हैं कि आपसे कहा कि फाइंड the nth derivative, आप अब ये लिख करके नहीं आएगा कि Partial Fraction का है, आपको ध्यान रखना पड़ेगा। One upon one minus five x plus six x square, इसकी वैल्यू आपको निकालनी है।
अब सिक्स एक्स स्क्वायर, अब मजबूरी ये है कि भाई अगर इसको एज it is ऊपर शिफ्ट कर दें हम तो ये क्वाड्रेटिक है, और क्वाड्रेटिक का nth derivative निकालना हमने सीखा नहीं है। मतलब एक सिमेट आ तो जाएगा ही, लेकिन एक सिमेट्री नहीं बनेगी ना कि पहली बार में ए आया है, दूसरी बार में ए स्क्वायर आया है, nth बार में एट पावर एन आएगा। तो इसके लिए हम करते क्या हैं, देखिए पहले Partial Fraction करते हैं। Partial Fraction करने के लिए इसे फैक्टराइज करेंगे, तो एक्चुअली ये लिखा है six x square minus five x plus one. अब इसके फैक्टर क्या होंगे बताइए, वन अपान, डायरेक्ट हम बता तरीका नहीं बताएँगे, इन दोनों का मल्टीप्लाई करेंगे सिक्स आएगा, क्योंकि दोनों पॉजिटिव हैं। ऐसे टुकड़े करेंगे जिनका सम, जिनका सम तो टू और थ्री होगा, थ्री टू जा सिक्स, तो इसको लिखेंगे आप six x square minus two x minus three x plus one आएगा। अगर यहाँ निगेटिव साइन होता तो इसका इसका मल्टीप्लाई माइनस में सिक्स आता, फिर आपको माइनस करना पड़ता, माइनस करने पर फाइव आए तो सिक्स वन जा सिक्स करते आप, सिक्स माइनस वन फाइव करते, ठीक है। तो जब इसको आप फैक्टराइज करेंगे तो वन अपान यहाँ से एक्स क्या कॉमन लेंगे, टू एक्स कॉमन लेंगे, यहाँ से टू एक्स कॉमन लेंगे तो क्या बचेगा, एक्स माइनस, क्या लिख रहा हूँ, थ्री एक्स माइनस वन, यहाँ से माइनस वन कॉमन लेंगे तो थ्री एक्स माइनस वन, यानी ये क्या आ गया वन अपान, एक फैक्टर आ गया थ्री एक्स माइनस वन और एक फैक्टर आ गया टू एक्स माइनस वन। समझ में बात नहीं आई। अब ये फैक्टर आप डायरेक्ट कर सकते हैं, मतलब रफ में करके कि रफ में करोगे वही फेयर में कर दो। अब देखिए ये दोनों फैक्टर कैसे हैं, लीनियर है ना, और रिपीट भी नहीं कर रहे हैं, तो इसके लिए तरीका क्या बताया गया, पहले फैक्टर के लिए क्या करेंगे a upon three x minus one, और दूसरे के लिए क्या करेंगे b upon two x minus one. समझ में आ गई बात, मतलब लीनियर फैक्टर होने चाहिए और रिपीट नहीं होने चाहिए, मतलब इसकी पावर टू थ्री फोर ऐसा, हाँ उसका मेथड चेंज होगा, मेथड चेंज होगा, ठीक है। अब यहाँ सॉल्व कर लीजिए, मतलब काम खत्म आपका, वैल्यू यहाँ रख देनी है और ये चीज़ ये लिखी हुई है, ठीक है। इसमें एलसीएम लेंगे थ्री एक्स माइनस वन, हमने आपको जो वीडियो भेजा है उसको देख लीजिएगा, उसमें हमने मेथड बता दिया, एक बार बस सरसरी निगाह से देख लीजिएगा बस, और कुछ नहीं करना। तो ए के साथ क्या आएगा two x minus one plus B के साथ क्या आएगा थ्री एक्स माइनस वन, और इधर तो चल ही रहा है ना अपान में three x minus one into two x minus one, ये कैंसिल हो गया, तो क्या आया one is equal to a two x minus one plus b three x minus one. Question number two पहुंचिए जरा। अब देखिए अगर लीनियर ये लीनियर फैक्टर ना होते ना तो हमको कोफिशिएंट इक्वेट करने पड़ते, ब्रैकेट खोलते एक्स के टर्म आते, कांस्टेंट टर्म आते। अब चूँकि लीनियर है तो एक हमारे पास थोड़ा सा एक तरीका ये है कि एक बार आप ये करिए कि putting three two x minus one is equal to zero, यानी x is equal to one by two, कहाँ पर, इन इक्वेशन टू, यहाँ रख दीजिए। तो जब आप टू एक्स माइनस वन को जीरो करोगे ना तो ये जीरो हो जाएगा, एक्स, एक्स है, एन नहीं है, एक्स वन बाई टू आएगा, तो यानी ये, ये टर्म पूरा जीरो हो गया। इधर एक्स था ही नहीं, तो इधर तो वन बचेगा, उधर बी ये क्या आएगा three by two minus one, और three by two minus one बोले तो वन बाई टू, तो बी की वैल्यू क्या हो जाएगी, टू आ जाएगी ना, यानी बी निकल आया। दोबारा पुटिंग, दूसरा फैक्टर लो, थ्री एक्स माइनस वन बराबर जीरो, एक्स का मान क्या आएगा one by three in equation two. ये एक सॉल्व करने का तरीका होता है, ठीक है। अब ये चूँकि सिलेबस का पार्ट आपके नहीं रहा है, इंटीग्रेशन में इलेवेंथ ट्वेल्थ क्लास में ये कंसेप्ट है, तो इधर वन हो जाएगा। अब ये जीरो किया है ना आपने, तो ये पूरा स्टेप जीरो हो जाएगा। ए के साथ क्या आएगा two by three minus one, तो ये कितना आएगा one is equal to A के साथ क्या आएगा माइनस का वन बाई थ्री आएगा ना, माइनस का वन बाई थ्री, तो ए की वैल्यू क्या हो गई माइनस का थ्री, ए निकल आया। अब ए बी को उठाओ और इक्वेशन नंबर वन में पुट कर दो, तो ए बी निकालना था ना, पुटिंग, वैसे पुटिंग वर्ड गलत होता है इंग्लिश के हिसाब से, लेकिन ठीक है मैथ में चलता है। इन इक्वेशन वन, वन इक्वेशन थी क्या, one upon two x minus one three x minus one था इधर, two x minus one three x minus one, A के नीचे कौन आया था, यानी कि minus three upon three x minus one और plus two upon two x minus one, ठीक है। अब हम इसको फिलहाल वाई मान ले रहे हैं केवल अपनी जानकारी के लिए, ठीक है। तो आपको इसका nth derivative निकालना है ना, यानी इसका निकाल लें, तो देखिए nth derivative कैसे निकालेंगे। तो अब आपको क्या निकालना है, वाई एन निकालना है, तो कैसे करेंगे, माइनस थ्री बाहर कर दो और D N of three x minus one का इनवर्स प्लस टू बाहर कर दो into D N of two x minus one का इनवर्स।
दोनों का अलग अलग निकालना।
अलग अलग करेंगे ना, ये अलग हो जाएगा, ये अलग हो जाएगा, अलग अलग करने के लिए ही तो पूरा ड्रामा किया गया है इससे अलग अलग हो जाए। अब आपको साफ साफ दिख रहा है कि ए एक्स प्लस बी की तरह लिख रहा है, तो इसकी वैल्यू क्या आई थी, माइनस थ्री है ये, माइनस वन की पावर एन, फिर क्या था इंटू फैक्टोरियल एन, फिर क्या था ए की पावर
की पावर एक्स नहीं, ए की पावर
एन, और ए बोले तो
नहीं, ए की पावर तो नॉर्मल है। हाँ ठीक है, ए की पावर
ए यहाँ पर क्या है थ्री, तो थ्री की पावर एन अपान क्या था थ्री एक्स माइनस वन की पावर एन प्लस वन, यही था ना जो स्टैंडर्ड रिजल्ट था, यही था ना,
ये ऐसे रखा है।
और प्लस टू ये क्या हो जाएगा माइनस वन की power n into factorial n into two की power n upon two x minus one की पावर एन प्लस वन। तो रिजल्ट हो गया, नोट करिए इसको।
अब जैसे हमने कहा कि भाई Partial Fraction में न्यूमरेटर की डिग्री छोटी होनी चाहिए। अब मान लेते हैं क्वेश्चन आपको बताया गया कि भाई nth derivative निकालना है एक्स स्क्वायर अपान यह है एक्स प्लस टू और two x plus three, x plus two और टू एक्स प्लस थ्री, ठीक है, ये निकालना है आपको। अब बताइए न्यूमरे ऊपर की डिग्री कितनी है। अच्छा, इसके फैक्टर के फॉर्म में दिया भी जा सकता है और नहीं भी दिया जा सकता है। ऊपर की डिग्री कितनी है, डिग्री कितनी है और नीचे की डिग्री कितनी है, कैसे डिग्री पता लगाई जाती है? डिग्री में होता है पूरा, आप ओपन करेंगे ना इसको तब बताएंगे ना। वन डिग्री ये है, वन डिग्री ये है, मल्टीप्लाई को कितना डिग्री हो जाएगा, दो डिग्री आएगी ना। तो दोनों की डिग्री कैसी हो गई, सेम। और कंडीशन क्या है कि डिग्री सेम नहीं होनी चाहिए, कम होनी चाहिए। तो उसके लिए हम क्या करते हैं, हमको इसको डिवाइड करना पड़ेगा, ठीक है। अब कहीं कहीं तो अमेंडमेंट और plus one minus one hand ten करके कर देते हैं। भाई इन्होंने कहा ऐसा करते हैं, इसमें माइनस फोर कर दो तो इसका फैक्टर क्या हो जाएगा, x plus two x minus two, तो ये कैंसिल हो जाएगा। तो ये दिमाग कौन लगाए, तो हम सिंपली इसको डिवाइड कर देते हैं, ठीक है। तो डिवाइड करने के लिए क्या करेंगे, किससे डिवाइड करेंगे, डिनोमिनेटर ये है ना, और डिनोमिनेटर को खोलो कितना आएगा, टू एक्स स्क्वायर आएगा और प्लस का थ्री एक्स आएगा और प्लस का फोर एक्स आएगा और प्लस का सिक्स आएगा। यानी कि किससे डिवाइड करेंगे आप, टू एक्स स्क्वायर प्लस का सेवन एक्स प्लस सिक्स से किसको डिवाइड करेंगे, एक्स स्क्वायर को डिवाइड करेंगे। कितने बार ले जाएंगे, तरीका बताइए, क्लास एट्थ नाइन्थ बताया जाता है, कितनी बार ले जाएंगे इसको। भाई देखिए नियम ये होता है कि जितनी बार भी आप ले जाएंगे उसका इसे मल्टीप्लाई करेंगे और ये सेम चीज नीचे आनी चाहिए। तो यानी कि यहाँ टू एक्स स्क्वायर है, अगर मैं वन बाई टू बार ले जाता हूँ तो वन बाई टू का जब इससे मल्टीप्लाई हो जाएगा तो ये क्या बन जाएगा, ये एक्स स्क्वायर बन जाएगा। और जब इससे होगा तो क्या बन जाएगा, ये सेवन बाई टू एक्स बचेगा और प्लस थ्री बचेगा। अब क्या करेंगे, दोनों को सब्ट्रैक्ट कर देंगे, ये कैंसिल हो जाएगा, तो आएगा माइनस का सेवन बाई टू और माइनस का थ्री, ठीक है, हाँ sorry seven by two x. तो यानी कि this whole number this बार दिस लिखा जा सकता है, यानी इसको क्या लिखा जाता है, वन बाई टू माइनस, इस माइनस कॉमन ले लो, तो ये आएगा seven by two x plus three, minus बाहर लिख दिया ना, अपान में क्या है, अपान में ये लिखा जाएगा, और इसका मतलब ये, यानी कि आपका हो जाएगा x plus two into x two x plus three. अब देखिए इसका काम खत्म, तो ये तो फ्रैक्शन है नहीं, मतलब जिसमें एक्स हो, एक्स तो केवल इसमें है ना, तो इसका आप Partial Fraction करेंगे, यानी आप इसको इक्वेशन वन डाल देंगे, वैल्यू यहीं चूंकि रखनी है ना। अब आप क्या करेंगे, सेवन एक काम कर सकते हैं हम, ऐसा करते हैं कि अरे ठीक है, seven by two x plus three अपान क्या लिखा था, अपान था x plus two in one bracket और two x plus three in other bracket. क्या तरीका होता है, ये फैक्टर्स कैसे हैं, लीनियर एंड नॉन रिपीटेड। तो इसके लिए क्या लिखेंगे, a upon x plus two plus b upon two x plus three, यानी कुल मिलाकर के आपका आंसर आ गया। ए बी की वैल्यू निकाल लीजिए, काम खत्म हो जाएगा। अब ए बी की वैल्यू ऐसे थोड़ी निकलेगी, तो क्या करेंगे, इसमें हम लेंगे एलसीएम, डायरेक्ट कर रहे हैं, तो ए के साथ क्या आएगा, ए के साथ आएगा टू एक्स प्लस थ्री और बी के साथ क्या आएगा, एक्स प्लस टू, और ये कैंसिल हो जाएगा नीचे वाली चीज़, तो इधर क्या बचेगा, seven by two x plus three is equal to, ये इक्वेशन नंबर, ये इसको टू मानो, इसको टू मानो। तो अब पहुंचिए यहाँ तक, इसको इक्वेशन स्टार डाल दो क्योंकि वैल्यू निकाल यहाँ रखेंगे, फिर ये पूरा यूज़ यहाँ हो जाएगा, ठीक है। और इसको हम पूरे को वाई मान के चल रहे हैं कि ये जो लिखा है वो आपका डी एन ऑफ वाई है, यानी आपको क्या निकालना है, वाई एन निकालना है, ठीक है। नोट करिए। अब इसको सॉल्व का तरीका क्या होता है, हमने क्या कहा था, एक बार इसको जीरो कर दो, एक बार इसको जीरो कर दो, तो putting x plus two is equal to zero और x is equal to minus two in equation two, ठीक रखिए। तो x को माइनस टू रखोगे तो पूरी हर जगह रखोगे ना, तो ये क्या बन जाएगा, ये आएगा आपका seven by two into minus two plus three is equal to, ये तो जीरो हो जाएगा ना पूरा, तो इसको जीरो कर दिया है आपने, तो ए के साथ आएगा आपका माइनस फोर प्लस थ्री, इधर क्या हो जाएगा टू टू कैंसिल हो गया, minus seven plus three is equal to minus का ए, ये आएगा माइनस का फोर, तो ए की वैल्यू क्या आ गई, ए की वैल्यू आ गई फोर, तो ए तो निकल आया, ठीक है। आप क्या करेंगे, एक बार इसको जीरो कर दो, putting two x plus three is equal to zero, तो एक्स की वैल्यू क्या आएगी, माइनस थ्री बाई टू, तो ये स्टेप पूरा जीरो हो जाएगा ना, ये स्टेप यहाँ रखो तो क्या आएगा, seven by two into x को क्या रखेंगे, minus three by two plus three is equal to, ये तो पूरा स्टेप जीरो हो गया, और बी के साथ क्या आ गया, minus three by two plus two. इसको लिख देते हैं हाफ माइनस, यहाँ रखेंगे नहीं वैल्यू ना, ये यहाँ लिखेंगे a upon x plus two plus b upon two x plus three, ये हमारी जानकारी के लिए लिखा हुआ है भाई, उतना अलग कर लिया था ना अपने हाफ से, तो बाद में रखना पड़ेगा ना वैल्यू। तो देखिए ये क्या हो जाएगा, माइनस का, गलती जा चेक लेंगे, गलती ना होने पाए क्योंकि बहुत कैलकुलेशन मिस्टेक होने के चांसेस बहुत होते हैं, तो यही जाएगा ना, हाँ ठीक है। तो आएगा माइनस का इक्कीस बटे चार प्लस तीन इज इक्वल टू ए के साथ क्या आएगा, बी के साथ क्या आएगा, माइनस का three plus four by two, यहाँ चार हो गया एलसीएम, तो आएगा माइनस का इक्कीस प्लस चार तिया बारह बटे चार इज इक्वल टू ये आएगा आपका बी बाई टू, ये टू से टू कट जाएगा, यहाँ टू बचेगा, इक्कीस माइनस बारह कितना होगा, नौ, तो माइनस का nine by two is equal to B, B की वैल्यू क्या आ गई, माइनस का नाइन बाई टू, ठीक है। अब हम ए बी को उठाते हैं और इक्वेशन नंबर वन में रख यूज कर देते हैं, ठीक है, नोट कर लिया। अब ए बी को कहाँ पुट कर दें, इक्वेशन नंबर वन में, putting A and B in equation one, क्योंकि आपने तो टू में रखना है ना, लेकिन टू का इस्तेमाल कहाँ करना है, वन में। तो देखिए ये एक्चुअली वाई बराबर चल रहा था ना, आपने वाई माना था, तो क्या आएगा हाफ माइनस ए की वैल्यू कितनी है, four upon x plus two, और बी की value minus nine upon two upon two x plus three. इसको ओपन कर दो ब्रैकेट को, तो half minus four upon x plus two plus nine upon two two x plus three, ये आपका अब ब्रेक होकर के वाई आया, यानी अब ये डिफरेंशिएबल होगा। अब इसको nth derivative निकालो वाई एन, तो इसका तो जीरो हो जाएगा ना, पहली बार में ही काम खत्म। यहाँ पर क्या करेंगे, माइनस फोर बाहर कर दो, ये आएगा d n of x plus two की पावर माइनस वन, और यहाँ पर नाइन बाई टू बाहर कर दो, d n of two x plus three की पावर, <coughs> अभी आप पढ़ चुके हैं, तो माइनस फोर, ये माइनस वन की पावर एन इंटू ए, तो यहाँ पर फैक्टोरियल एन और ए वन है आपका, और अपान एक्स प्लस टू की power n plus one plus nine by two minus one, a तो यहाँ पर वन है ना, ए एक्स प्लस बी होता है ना, n into factorial n into two to power n upon factorial n plus one. अब देखो वैसे तो कुछ कॉमन है नहीं, लेकिन अरे क्या लिख रहा हूँ, वो टू एक्स प्लस थ्री की पावर एन प्लस वन, देखो यहाँ पर माइनस वन की पावर एन और फैक्टोरियल एन कॉमन है, बाहर लिख दो, जो बचे रिजल्ट ब्रैकेट में कर दो, यही आंसर है, यहीं पर छोड़ दो आंसर को, ठीक है।